नमस्कार दोस्तों आप मैंसे बहुते दोस्तों ने मुझसे 3G और 4G कटिंग के बारे में कई बार पूंचा है और चलिए दोस्तों एक ऐसी बिधी की जानकाली जिससे एक पौदे से आप सेक्ड़ों और बड़े स्थरपा करें तो हजारों फल पा सकते हैं बहुती आसानी से तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि 3G कटिंग क्या होती है, 3G कटिंग कब कर सकते हैं, कितने बड़े पौदे पे कर सकते हैं और 3G कटिंग की जरूद क्यों है तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताओं दोस्तों के कद्दू बर्ग के जो पौदे हैं लौकी, करेला, टिंडा इस प्रकार के पौदों पर आप इस तक्नीक को आजमा कर अपना जो पादन है उसे कई गुना बढ़ा सकते हैं देखिए, ये मैं जमीन पे प्रक्रिया आपको समझा रहा हूँ, आप चाहें तो गमले में भी इस प्रक्रिया को कर सकते हैं पहली बात यह है कि तक्रीवन आपका पौदा 40 दिन का हो जाना चाहिए, उसकी लंबाई के बात करें तो तक्रीवन 30 से 35 सेंटीमीटर तक हो जाने के बाद ये 3G कटिंग आप कर सकते हैं थ्रीजी से मतलब है तीन, यानि कि एक ब्रांच को दो और फिर आगे उसे हम जब कट करते हैं तो तीन ब्रांच में उसे डैबलब करना हमें जरूवत क्यों होती है थ्रीजी की देखें नॉर्मल जब हम पौदा ग्रो करते हैं वो लौकी हो, कद्दू हो या फिर घिया उस पे मेल फ्लॉवर यानि कि नर फूल बहुत ज़्यादा आते हैं और जो फल देने वाले फूल होते हैं जिने मादा फूल कहते हैं वो कम आते हैं तो उस स्थती में हमें 3G कटिं तो देखें बन्यादी तोर पे सीधा सीधा सिधानती है कि अगर आपने जमीन पे से किया हुआ है तो यहां देखें कोई भी सुरू के जो तना है जहां से जड़ निकली है आपके पौदे की वहां पास में कोई नई ब्रांच निकलनी नहीं चाहिए तकरीवन 5-7 पत्तियो के आसपास तक आप कोई भी दूसरी नई साखा नहीं निकलने देगे अगर आप यही प्रक्रिया मचान के लिए कर रहे हैं जैसे किसी ओची जगह पर चड़ा कर तो यह प्रक्रिया आप लंबी दूरी तक रखें एक से दो मीटर तक लेकिन यह जमीन पर है तो सबसे पहले एक बлеad लेना है नए बलेट लीजीगा और जो नई branches निकल लेए यह देखिए यह मैं आपको देखा हूँ पास से इस प्रकार की जो नई branches निकल लेए ने बड़े साफधानी के साथ आपको कट लेएना है कोई भी branch आपको यहां रखनी नहीं है बलकुल यह देखिए मैंने काफी बड़ी ब्रांच भी काट दिया है यह आपका प्रथम काम हो गया यानि कि सुरू के जो ब्रांचे हैं उन्हें आपको कट कर देना है वो आपने कर दिया है अब देखिए इस पौदे की लंबाई में आगे बढ़िएगा लगभग दस पत्तियों के बाद या फिर 20 सेंटीमीटर के बाद जो मुख्य ब्रांच है यह देखिए यह मुख्य ब्रांच आईए निकल कर यह मुख्य साखा है इसको यहां से आपको आगे से इसे काट देना है यहां से आखिर में आप इसे कट कर दीजिए अब यहां से एक नई ब्रांच निकलेगी वो जो दूसी ब्रांच होगी उसे टूजी कहेंगे और जो दूसी ब्रांच निकलेगी उसे हम कट करेंगे वहां से जब एक नया अंकुरण निकलेगा उसे हम 3G ब्रांच कहेंगे चलिए हम इसे आपको दूसरे पौधे पर दिखा देते हैं इस पौधे को याद रखिएगा मैं से आगे के वीडियो में इसी वीडियो में आपको अपडेट भी दिखाऊंगा इसका क्या हमारे इस पौधे पर फर्क बढ़ा है लेकिन इसी बीच इस पौधे की जड़ है वहाँ पर आपको मिट्टी दवा देनी है मिट्टी से पौधे को और कवर किये देना है साथी साथ कुछ फर्टिलाइजर भी आप यूज कर सकते हैं गोवर खाद या बर्मी कमपोस्ट कुछ नई मिट्टी लीजिए और जहां जड़ है पौधे की वहाँ पर ठापा बनान जिसे बोलते हैं किसानी की भासा में उस प्रकासी मिट्टी बढ़ा गई चलिए मैं दूसरे पौधे पर इस प्रकरिया को और समझाता हूं आपको आपने अभी तक पहला चर्ण समझा कि पौधा लगवग 40-45 दिन का हो जाए 30 सेंटीमेटर दूरी हो जाए तो आप 3G कटि कर सकते हैं करके भी मैंने दिखा दिया लेकिन उससे बड़े पौधे के लिए आपको क्या करना जैसे लगवग एक मीटर से बड़ा पौधा हमारा यह हो गया है तो अगर आपने अगर शुरू आप नहीं किया है तो शुरू की जो ब्रांचस है उनको एक बास फिर आपको निकाल देना है ध्यान रखिए शुरू की ब्रांच अगर रहेंगी तो आगे की जो आप कटिंग करेंगे उनमें कोई फाइदा आपको नहीं होना है तो वही तरीका यहां भी अपनाना है और दस पंद्रह पत्तियां छोड़ने के बाद आप देखिएगा कि आगे यहां प पर चुके हैं दोस्तों यह वही पौधा है जिस पर हमने टूजी कटिंग की थी यह देखिए यहां से और उसके बाद इस पर देखिए कई ब्रांचेस निकली है यह लग लग यह देखिए और अब हम इन पर जोग थ्रीजी करेंगे यानि कि पहली जो साखा थी वो हमने काट दी वहां से कुछ और साखाएं निकली और उन साखाँ को फिर हम यहां से काट रहे हैं यह देखिए मैंने यह जो है कट कर दिया तो दोस्तों आपको ध्यान होगा कुछ समय पहले हमने इस पौदे पर थ्रीजी कटिंग के थी और आज समय है उसका रिजर्ट दिखाने का 3 जी के बाद सबसे पहले 1 जी फिर 2 जी और 3 जी करने के बाद रिजल्ट हम आपको दिखाएंगे चले शुरुआत से दिखाते हैं कि पहली cutting हमने यहां की थी यहां से दो-तीन branch निकली और उसके बाद अगली जो cutting हमने की वो यह देखिए यहां से की थी वहां से branch निकली यह दूसरी इसी प्रकार यहां से भी cutting की और यहां branch निकली तो जो तीसी ब्रांच निकली है उस पर दिए देखिए result इसका कितनी लौकी आप देख पा रहे हैं उपर तक आपको लौकी ही लौकी दिख रही होगी यह यहां से हमने cut किया था इस portion को यहां से एक तीसी ब्रांच निकली और इस ब्रांच पर यह देखिए एक लौकी यहां दो और उपर भी अगर आप देखना चाहेंगे तो आपको सिर्फ लौकी ही लौकी देखेंगी तो हमें उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप बड़ी आसानी से अपने बगीचे में अपने खेद में 3G cutting इस्तिमाल कर सकेंगे और अपने उत्पादन को जो है कई गुना 10 से 20 गुना बढ़ा सकेंगे अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमें लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूले रहे